So welcome back to my YouTube videos. And guys जो बात करने वाले हैं हम iphone के बारे में बात करने वाले हैं। एंड iphone के आप लोग जानते होंगे अंदर बहुत ही ज़्यादा फीचर्स होते हैं, बट जो आज हम बात करने वाले हैं कुछ इस प्रकार के फीचर्स के बारे में बात करने वाले हैं जो कि लाइफ में हमेशा यूज़ होने वाले हैं। एंड गाइस सबसे पहले जो हम बात करने वाले हैं वो मैसेज के बारे में बात करने वाले हैं। एंड एप्पल ने, iphone ने मैसेज में कुछ इस तरह का फीचर्स दे रखा है कि आप देखने के बाद गाइस हैरान होने वाले हैं। चलिए हम करते हैं वीडियो स्टार्ट, हम मैसेज पे पहुंच जाते हैं। एंड जस्ट हम सबसे पहले यहाँ पे एक बंदे का नंबर सेलेक्ट कर लेते हैं जिससे हमें मैसेज भेजना है। एंड मैसेज भेजने के बाद हम क्या मैसेज भेजते हैं, देखिए जैसे कि मैं किसी बंदे को इस प्रकार से मैसेज भेजता हूँ तो अब ये अमेजिंग से जाएगा, बहुत ही अजीब तरीके से जाएगा, मतलब वो देख के सामने वाला भी हिल जाएगा यार कि ये बंदे ने किस तरह से मैसेज भेजा है, बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव तरीके से जाएगा। सो किस तरह से अब यहाँ से हमने सब कुछ सेलेक्ट कर लिया, नंबर वगैरह। एंड गाइस अब हम यहाँ पे करते क्या, जहाँ से हम सेंड करते हैं वहाँ पे हम थोड़ी देर के लिए टू सेकंड के लिए टाइप करके रखेंगे। एंड जस्ट जैसे टाइप करके रखेंगे इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाता है। यहाँ पे सबसे ऊपर स्लैम पे कुछ इस तरह से रहेगा, लोड पे कुछ इस तरह से रहेगा, जेंटल पे कुछ इस तरह से रहेगा। हम लोड पे कर देते हैं। एंड यहाँ पे सिर्फ इतना ही नहीं, अब यहाँ पे ऊपर और देख सकते हैं एक तरफ आ रहा है बबल, एक तरफ आ रहा है स्क्रीन। गाइस हम स्क्रीन पे क्लिक कर देते हैं। अब आपने स्क्रीन पे देख ही लिया होगा गाइस, जिस तरह से स्क्रीन पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरह से मैसेज जाता है सामने वाले बंदे को, बहुत ही अट्रैक्टिव तरीके, बहुत ही अच्छे तरीके से जाएगा। अब अभी यहाँ पे खत्म नहीं हुआ है, अभी हम एक तरह से टॉपिक और दिखाते हैं गाइस। अब हम गाइस अब आपको करना क्या हुआ, आप इसको करते हैं scroll right, just scroll right करेंगे तो इस तरह से हो जाएगा, देख सकते हैं आप इस तरह से कुछ मैसेज आएगा। और स्क्रॉल राइट करेंगे तो कुछ इस तरह से मैसेज जाने वाला है। और स्क्रॉल राइट करेंगे तो गाइस इस तरह से, और एक बार और स्क्रॉल राइट कर लेते हैं तो इस तरह से, और फिर इस तरह से। अब आप सोच में पड़ेंगे किस तरह से, यार बहुत ही अमेजिंग है ये। अब यहाँ पे आप सेंड कर देते हैं, ये गाइस सेंड कर दिया मैंने, अब ये सेंड कर दिया। अब आपको मैं बताऊं, जैसे कि सामने वाले बंदे के पास अगर गाइस, अगर सामने वाले बंदे के पास अगर iphone है तो कुछ इस प्रकार से मैसेज जाएगा यार। अगर उसके पास iphone नहीं है तो इस तरह से मैसेज नहीं जाएगा, क्योंकि ये ऑप्शन सिर्फ टू सिर्फ और सिर्फ iphone टू iphone के ही अंदर ऑप्शन ये वाला होता है गाइस, सिर्फ iphone टू iphone के अंदर चलेगा। बाकी फ़ोन को एंड्रॉइड का अगर आप सोचें एंड्रॉइड के अंदर तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये सिर्फ iphone टू iphone के अंदर। एंड नेक्स्ट फीचर के बारे में हम बात करते हैं तो नेक्स्ट फीचर जो रहेगा वो ये रहेगा सेटिंग ओपन फोटोज़ में। यानी आपको मैं बताऊं कि सेटिंग के अंदर अगर आप अपनी सेटिंग के अंदर आ जाते हैं, जैसे कि फोटो के अंदर आ जाते हैं, जैसे गाइस फोटोज़ आपने क्लिक किया, ठीक है, अब यहाँ पे फोटोज़ देख लिए, आपको अपने कुछ फोटोज़ हाइड करना है। एंड जस्ट मैं आपको बताऊं, जैसे कि मुझे कुछ फोटो हाइड करके रखना है, जैसे कि मैं ये वाला फोटो हाइड कर लेता हूं एंड जस्ट एक फोटो मैं ये वाला हाइड कर लेता हूं। एंड जस्ट मैं जैसे क्लिक करूँगा, क्लिक करने के बाद जस्ट यार गाइस यहाँ पे करना क्या हो, सबसे नीचे आप देख सकते हैं लेफ्ट में नीचे यहाँ पे एक सेंड का ऑप्शन होता है, हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। एंड जस्ट क्लिक करने के बाद हम स्वीप करते हैं। स्वीप अप करने के बाद गाइस आपको मैं बताऊँ, यहाँ पे एक ऑप्शन आता है हाइड का, आपको तो पता ही होगा, सबसे ऊपर आ रहा है add to shared album, add to album, duplicate, उसके नीचे हाइड का ऑप्शन आता है। हम इस पर क्लिक कर देते हैं। जैसे मैं क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद यहाँ पे टू फोर्ट हाइड, दोनों फोटो हाइड हो जाते हैं जो कि मैंने अभी क्लिक किए थे। एंड अब इसको निकालना किस तरह से, नीचे देख सकते हैं एल्बम का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे क्लिक करके स्वीप करके आ जाते हैं हम। नीचे आ रहा है हाइड का ऑप्शन, ये फोटो हम हाइड हाइडन सॉरी हाइडन का ऑप्शन आ रहा है, हम इस पर क्लिक कर देते हैं।
एंड गाइस वो वाला फोटो यहाँ पे आ चुका है। अब एक बात और है, अगर गाइस आपका फ़ोन आपका, अगर आप अपने फ्रेंड के साथ हैं, आपका फ्रेंड अगर कुछ भी करके हाइट पे पहुंच जाता है, आपके फोटो देख लेता है, तो गाइस गड़बड़ हो जाती है। अगर आपके पास फोटो कुछ इस तरह के आप वो सबसे ही हाइड करना चाहते हैं तो वो फोटो आपके दिख जाते हैं। अब ऑप्शन क्या होता है, हम हाइडन को भी हाइड कर सकते हैं। किस तरह से, चलिए हम इसको कट कर देते हैं। हम सेटिंग में आ जाते हैं। सेटिंग में आने के बाद स्वीप करके नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद हम यहाँ पे फोटोज़ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। गाइस जैसे कि मैं फोटोज़ वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, ये मेरा फोटोज़ वाला ऑप्शन सबसे ऊपर देख सकते हैं, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद हम सबसे नीचे आ जाते हैं। नीचे आने के बाद देख सकते हो, सॉरी यहाँ पे आ रहा हाइड एंड एल्बम, ये अभी ऑन था, हमने इसको देखिए इस तरह से ऑन था, हम इसको ऑफ कर देते हैं। एंड गाइस जैसे ऑफ करेंगे तो अब आप देखिए यहाँ पे जो हाइडन का ये ऑप्शन शो कर रहा है ये एकदम से हट जाता है। ये गाइस देख सकते हैं हट चुका है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसको ऑन करके, तो ये ऑन किया मैंने और ये सिंपली आ चुका है। एंड गाइस नेक्स्ट जो फीचर्स रहेगा वो ये रहेगा कि जो आपके फ़ोन के अंदर सीरी होता है, यानी एक एक तरह से मैं आपको बताऊं, अगर आपके फ़ोन आपके पास फ़ोन iphone है, iphone 11 है, तो आप अपने पूरे के सारे के सारे फ़ोन को अपनी वॉइस से कंट्रोल कर सकते हैं गाइस, बिल्कुल फिंगर टच किए, यानी आप बिल्कुल फिंगर को टच नहीं करेंगे, आपका पूरा का पूरा फ़ोन चलता रहेगा सिर्फ आपकी वॉइस से, आपकी आवाज़ से। सिंपली किस तरह से करना है, चलिए मैं सेटिंग ओपन कर लेता हूँ। एंड गाइस सेटिंग ओपन करने के बाद आपको करना क्या होगा, थोड़ा स्विप करके नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद एक्सेसिबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी का जो ऑप्शन होता है इसके बारे में तो आप जानते ही होंगे। सिंपली यहाँ पे आप गाइस क्लिक कर देते हैं। एंड जस्ट जैसे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे आ जाते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन होता है, सब नीचे देख सकते हैं साइड बटन से ऊपर और स्विच कंट्रोल से नीचे एक वॉइस कंट्रोल का एक ऑप्शन होता है। सिंपली आप इस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ से इसको आप वॉइस कंट्रोल को ऑन कर देते हैं। एंड जैसे ऑन करेंगे ऊपर देख सकते हैं यहाँ पे जो मेरी स्क्रीन रिकॉर्ड हो रही है इसके बराबर से आपको रिकॉर्डर का एक ऑप्शन शो कर रहा है, वो सिर्फ वॉइस कंट्रोल का। अब आपको मैं बता दूँ किस तरह से, अब जैसे कि मैं अपनी आवाज़ से फ़ोन को बोलता जाऊँगा, वैसे तो मैं गाइस आपको बताऊँ मैं फिंगर, जैसे आपको लगेगा कि मैं फिंगर टच कर रहा हूँ बट फिंगर टच नहीं कर रहा हूँ, जैसे मेरे सिर्फ स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहा हूँ इसलिए मेरा फिंगर आपको नहीं दिखेंगे, बट मैं जैसे बोलता जाऊँगा ये वैसे के वैसे ही आपको कुछ इस तरह के फीचर्स दिखेंगे इसमें जो कि मतलब फिंगर से नहीं होते हैं। जैसे कि मैं बोलूँगा सौ नंबर, सौ नंबर, देख सकते हैं गाइस इस तरह का फीचर्स फिंगर से कभी नहीं आते हैं जो कि नंबर सौ इस पर होकर के आ रहे हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ इस पर किस तरह से, जैसे कि मैं यूट्यूब को क्लिक करूंगा तो यूट्यूब पे मैं क्लिक नहीं करूंगा, मैं सिर्फ मुंह से बोलूंगा और यूट्यूब ओपन हो जाएगा। तो देखिए क्लिक 23, सिंपली गाइस देख सकते हैं यहाँ पे यूट्यूब ओपन हो चुका है। अब मैं एक बार फिर बोलता हूँ सौ नंबर, एंड गाइस नंबर आ चुके हैं। अब मैं यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक करके दिखाता हूँ किस तरह से, यानी क्लिक नहीं करूंगा, मैं सिर्फ मुंह से बोलूंगा और ये सर्च पे आ जाएगा। तो यहाँ पे 4 नंबर शो कर रहा है तो मैं बोलता हूँ टैप 4। गाइस जैसे कि मैं टैप 4 बोलता हूँ यहाँ पे सर्च पे आ जाता है। सर्च पे आने के बाद देखिए यहाँ पे फटाफट जो मैं बोलता जा रहा हूँ खुद ही खुद लिखते चला जा रहा है। अब मैं यहाँ पे इसको डिलीट किस तरह से करूँगा, यहाँ मैं बोलूँगा delete tap that, delete tap that, and guys ये डिलीट होता रहेगा। एंड गाइस एक बात मैं आपको और बताऊं कि यहाँ पे मैं बोलूँगा scroll right, scroll right, scroll left. Guys मैं ये फिंगर टच नहीं कर रहा हूँ, ये ऑटोमेटिक चल रहा है। अब मैं आपको बता दूँ, इसको मैं बोलता हूँ turn off voice control, गाइस ये शो करने लगा, मैं यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करूंगा, ये ऑप्शन खत्म हो जाता है। ऊपर देख सकते हैं जो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आ रहा था वो बिल्कुल अब हटने वाला है, ये हट चुका है। एंड गाइस अब हम नेक्स्ट फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो नेक्स्ट फीचर्स हमारा जो रहेगा वो ये रहेगा कि गाइस अगर आपके जो बैक में जो एप्पल का लोगो छपा होता है उस लोगो को अगर आप टू टाइप्स टच करेंगे, यानी टू टाइप्स टच करेंगे तो आपका कैमरा ओपन हो जाएगा, टू टाइप्स टच करेंगे तो स्क्रीनशॉट ओपन हो जाता है। इसमें टू टाइप्स से थ्री टाइप्स का ऑप्शन दिया हो जाता है, वो आपके अकॉर्डिंग शो करना आपको कि किस तरह से किस टाइप पे कौन सा लगाना है। तो जैसे कि मैं लगाता हूँ, मैं टू टाइप्स कर, टच करूँगा तो मेरा कैमरा ओपन हो जाता है। जैसे कि मैं ये ओपन किया, गाइस देख सकते हो ये मैंने टू टाइप्स क्लिक किया और ये मेरा कैमरा ओपन हो चुका है। एंड जस्ट मैं अब थ्री टाइप्स क्लिक करूंगा तो मेरा स्क्रीनशॉट हो जाता है।
जैसे कि मैं थ्री टाइप टच किया और ये स्क्रीनशॉट आ चुका है।
एंड गाइस इस तरह के फीचर्स अब आपको किस तरह से लगाना है, सबसे पहले आप सेटिंग ओपन कर लेते हैं। एंड जस्ट ओपन करने के बाद आपको मैं बताऊं करना क्या होता है। जैसे सेटिंग ओपन करेंगे गाइस, सेटिंग ओपन करने के बाद इस तरह सेटिंग ओपन हो जाती है। जैसे कि मैं बताऊं सेटिंग ओपन हो गई एंड ओपन होने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन होता है इस एक्सेसिबिलिटी का, सिंपली इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे टच का ऑप्शन होता है, सिंपली देख सकते हो टच के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद स्वीप करके स्वीप करके नीचे आ जाता है, सबसे नीचे आ जाता है। यहाँ पे होता है बैक टैप का ऑप्शन, इसको आप क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन होता है डबल टैप ट्रिपल टैप। जैसे डबल टैप पे मैंने कैमरा लगा रखा है एंड ट्रिपल टैप पे मैंने स्क्रीनशॉट लगा रखा है। एंड गाइस ये बहुत ही अमेजिंग फीचर्स है। एंड नेक्स्ट फीचर्स की अगर हम बात करते हैं तो गाइस जो नेक्स्ट फीचर्स रहेगा वो हमारा ये रहेगा कि आप किसी भी फोटो को कहीं पे भी शेयर कर सकते हैं, कॉपी पेस्ट कर सकते हैं बिना दिक्कत के, बहुत ही ज़्यादा ईजिली तरीके से। जैसे कि गाइस मैं आपको बताता हूँ, सिंपली आप फोटो पे आते हैं, एक फोटो को सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे कि मैंने ये फोटो सेलेक्ट किया और मैं यहाँ पे थ्री फिंगर को इस तरह टच करता हूँ तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिखता है आपको। गाइस देखिए अभी कुछ नहीं आ रहा है, यहाँ पे मैं थ्री फिंगर टच करूंगा, ये मैंने टच किया और यहाँ पे कॉपी का ऑप्शन आ जाता है ऊपर, देख सकते हैं यहाँ पे। अभी किस तरह से मैं आपको दिखाता हूँ गाइस, जैसे कि ये मेरा देखिए मैं कैमरा ओपन करता हूँ एंड गाइस जैसे कैमरा ओपन करता हूँ ये मेरा देख सकते हो यहाँ पे थ्री फिंगर दिखा रहा है। ये मैं थ्री फिंगर को जैसे ही फ़ोन पे टच करूंगा इस तरह से गाइस देखिए जैसे ही मैं टच करूंगा यहाँ पे कॉपी पेस्ट का ऑप्शन आ जाता है। जैसे कि देख सकते हो जैसे ही मैंने टच किया और ये कॉपी पेस्ट का एक ऑप्शन आ चुका है, तो यहाँ पे मैंने क्लिक किया एंड क्लिक करने के बाद ये मैंने कॉपी पेस्ट कर लिया। गाइस कॉपी पेस्ट होने के बाद अब आपको करना क्या है, ये मैसेज पे भेजो, कहीं पे भी शेयर करो इसको, बहुत ही इजीली तरीके से आप इसको शेयर कर सकते हो। तो जैसे कि मैं यहाँ पे शेयर करता हूँ, शेयर करने के बाद यहाँ पे आप पेस्ट कर देते हैं। जैसे मैं पेस्ट करता हूँ यहाँ पे फोटो इजीली आ जाता है यार, बहुत ही आसान तरीके से फोटो आ जाता है। जैसे कि आप किस लिखा हुआ टाइप करते हैं इस तरह से यहाँ पे फोटो आ जाता है और यहाँ पे आप इस फोटो को सेंड कर सकते हो। गाइस ये इजीली सेंड भी हो चुका है। सो इस तरह से आप इस फीचर्स के बारे में बारे में जानकारी लें, इस फीचर्स को यूज़ करें अपनी। एंड गाइस सेम इसी तरह से आप इन सारे फीचर्स को अपने फ़ोन में यूज़ करें और सारे फीचर्स का मजा लें, आनंद लें। एंड वीडियो को सब्सक्राइब जरूर करें यार, बहुत ही अमेजिंग वीडियो बनाइए सिर्फ।